Hello viewers, welcome back to our YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे pharmacology का चैप्टर नंबर फर्स्ट, और हम इस वीडियो में कंप्लीट pharmacology का चैप्टर नंबर वन उसको डिटेल में समझेंगे। हम पूरा सिलेबस जो है फर्स्ट चैप्टर का इसी वीडियो में कवर करेंगे, तो आपको वीडियो ध्यान से देखनी है। और इसमें हम सब कुछ आ, हिंदी में पढ़ रहे हैं, जो कि हमारे हिंदी से पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए स्पेशली ये डेडिकेटेड सिलेबस है, तो आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं और अपने नोट्स को प्रिपेयर कर सकते हैं साथ ही साथ में। तो हम देखते हैं chapter number first, general pharmacology. तो हम इसमें सबसे पहले पढ़ेंगे introduction and scope of pharmacology. तो हम सबसे पहले डेफिनेशन देख लेते हैं pharmacology की क्या होती है। Pharmacology लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ ड्रग इंटरेक्शन की स्टडी करना pharmacology कहलाता है, तथा इसमें ड्रग की history, source, property, dosage form, method of drug administration, absorption, distribution, mechanism of action, excretion, clinical trials, clinical use भी बोलते हैं, एडवर्स इफेक्ट की स्टडी करते हैं। तो ये थी हमारी डेफिनेशन pharmacology की। अब इसके बाद में हम देखते हैं क्लिनिकल pharmacology किसे कहते हैं। इसके द्वारा हम ड्रग के फार्माकोलॉजिकल एक्शन को main route of drug administration, safe doses range में क्लिनिकल ट्रायल्स के दौरान देना सीखते हैं। मतलब क्या है, क्लिनिकल pharmacology में हम क्या सीखते हैं कि ड्रग को किस रूट से देना है और उसका सेफ डोजेस रेंज क्या है, मतलब कितनी अमाउंट में ड्रग को देना है। अगर जब कोई नई ड्रग बनती है तो उसका क्लिनिकल ट्रायल्स होता है, वो क्लिनिकल pharmacology के अंडर आता है कि डोज कितने अमाउंट में देनी है और किस रूट से देनी है, ये सब चीज़ उसमें स्टडी की जाती है। इसके बाद में हम देखते हैं ड्रग। ड्रग होती क्या है। ड्रग एक प्रकार की केमिकल सब्सटेंस है जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के फंक्शनिंग में बदलाव करते हैं। इनके उपयोग मुख्यतः बीमारियों की जांच, रोकथाम और उपचार करने में होते हैं। मतलब ड्रग क्या है, एक केमिकल सब्सटेंस है जिसका उपयोग किस लिए करते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म की फंक्शनिंग, मतलब उनके बदलाव में। जैसे कोई बैक्टीरिया है वो हमें हार्म कर रहा है, हमें नुकसान पहुंचा रहा है, किस तरह नुकसान पहुंचा रहा है, क्या फंक्शन कर रहा है, तो हम उसके फंक्शन को ही चेंज कर दें तो वो हमें नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा। तो इसकी जांच करने के लिए भी ड्रग का यूज़ होता है, इनकी रोकथाम के लिए भी होता है और उपचार करने में ड्रग का यूज़ होता है। इसके बाद में हम देखते हैं pharmacy. Pharmacy क्या है, ये एक तरह के विज्ञान है जिसके द्वारा ड्रग की dispensing, handling, storing, patient counselling, drug identification, drug preservation, drug selection, control और क्योर ऑफ डिसीज की स्टडी करना सीखते हैं। Pharmacy क्या है, इसमें हम दवाइयों को किस तरह से डिस्पेंस करना है, मतलब बांटना है, हैंडल किस तरह करना है, कि दवाइयों को हैंडल किस तरह करना है, उनको स्टोर किस तरह करना है जिससे वो ज्यों की त्यों बनी रहें, पेशेंट की काउंसलिंग कैसे करनी है, ड्रग का आइडेंटिफिकेशन मतलब पहचान कैसे करनी है, ड्रग को प्रिजर्व कैसे करना है, मतलब आने वाली बीमारियों से बचने के लिए ड्रग को प्रिजर्व किया जाता है। ड्रग का सिलेक्शन कौन कैसे करना है, जैसे कुछ एंटीबायोटिक किसी पर्टिकुलर डिसीज़ में बहुत अच्छा रोल प्ले करती हैं, तो ड्रग सिलेक्शन इसी को कहेंगे। Control and cure of disease, बीमारी को रोकना कैसे है और उसको ठीक कैसे करना है, इसकी स्टडी pharmacy में सीखते हैं। अब हम देखते हैं फार्माकोडायनेमिक। फार्माकोडायनेमिक क्या होता है? इसमें ड्रग के बायोलॉजिकल और थेराप्यूटिक इफेक्ट की स्टडी करते हैं, ठीक है। और इसकी एक डेफिनेशन देखते हैं, ड्रग के, ड्रग ने बॉडी में जाकर क्या किया, मतलब ड्रग ने हम, हमने एडमिट, मतलब अपनी बॉडी में इंजेक्ट की या खाई या किसी भी तरह से किसी भी रूट से एडमिनिस्टर की, उसके बाद में ड्रग ने हमारी बॉडी में जाकर क्या किया, इसके अध्ययन को ही फार्माकोडायनेमिक कहते हैं, या ये इसका अध्ययन फार्माकोडायनेमिक कहलाता है, ठीक है। अब इसके बाद में हम देखते हैं फार्माकोकाइनेटिक। इसमें ड्रग के ADME, absorption, distribution, metabolism, excretion की स्टडी करते हैं। किसमें? फार्माकोकाइनेटिक में। अब इसकी एक पर्टिकुलर डेफिनेशन देख लेते हैं। बॉडी ने ड्रग, बॉडी ने अंदर आई ड्रग के साथ क्या किया, इसका अध्ययन करना ही फार्माकोकाइनेटिक कहलाता है। तो आप बहुत इजीली समझ गए होंगे कि फार्माकोडायनेमिक क्या है और फार्माकोकाइनेटिक क्या है। फार्माकोडायनेमिक क्या है? ड्रग ने जो बॉडी के साथ में किया उसको क्या बोलेंगे? फार्माकोडायनेमिक। और जो बॉडी ने ड्रग के साथ किया उसको बोलेंगे फार्माकोकाइनेटिक। अब हम देखते हैं हमारी नेक्स्ट डेफिनेशन फार्माकोथेरेप्यूटिक्स, जो कि एक हमारा सब्जेक्ट भी है। इसमें हम क्या पढ़ते हैं देख लेते हैं। इसके अंदर किसी डिसीज के प्रिवेंशन और ट्रीटमेंट के लिए सही ड्रग को चुनने का अध्ययन किया जाता है। मतलब कोई बीमारी है उसके लिए कौन सी ड्रग दी जानी चाहिए या कौन सी एंटीबायोटिक, कई तरह की होती हैं, वो कौन सी एक पर्टिकुलर एंटीबायोटिक दी जानी चाहिए, इसका स्टडी हम फार्माकोथेरेप्यूटिक में करते हैं। अब हम देखते हैं अपनी दूसरी डेफिनेशन टॉक्सिकोलॉजी। बहुत से ड्रग को निर्धारित मात्रा से अधिक बॉडी में लेना टॉक्सिसिटी उत्पन्न करता है, तब तथा ये विष, जहर या पॉइजन का कार्य करता है। मतलब कोई ड्रग है, अगर आपने वो एक इनफ अमाउंट, सफिशिएंट अमाउंट से ज़्यादा ले ली तो वो क्या करेगी, दुष्प्रभाव आपकी बॉडी पर डालेगी। मतलब आपकी बीमारी सही तो नहीं होगी पर आप और ज़्यादा बीमार हो जाओगे। तो इसे ही क्या बोलते हैं, टॉक्सिसिटी बोलते हैं। तो दुष्प्रभाव डालना क्या होता है, टॉक्सिसिटी कहलाता है। तो इसी की स्टडी को हम टॉक्सिकोलॉजी में करते हैं। तो आप समझ गए होंगे। हम थोड़ी सी और देख लेते हैं इसके बारे में।
ड्रग के टॉक्सिक इफेक्ट की स्टडी करना ही टॉक्सिकोलॉजी कहलाता है। तो आप ये समझ ही गए होंगे। अब हम देखते हैं कीमोथेरेपी। कीमोथेरेपी क्या होती है? Micro organisms, parasites and neoplastic cells, जिन्हें कैंसर सेल्स भी बोला जाता है, का किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में होना या लिविंग ऑर्गेनिज्म्स के साथ मल्टीप्लाई होने से रोकना और ठीक करने के लिए जो प्रोसेस किया जाता है उसे कीमोथेरेपी कहते हैं। मतलब माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स, पैरासाइट या न्यूप्लास्टिक सेल्स, कैंसर सेल्स, जो एबनॉर्मल सेल्स किसी भी लिविंग क्रिएचर में होने लगती हैं तो वहाँ उसे क्या बोलते हैं? कैंसर बोलते हैं, कैंसर सेल्स बोलते हैं। तो इनकी मल्टीप्लाई होना मतलब इनको बढ़ने से रोकना या फिर इनको किसी भी जीव पर निर्धारित होना, मतलब वो जैसे किसी कोई व्यक्ति है उसको कैंसर है तो क्या रहा है, जो कैंसर सेल है उसकी बॉडी पे डिपेंड है, उसकी बॉडी से ही सब्सटेंस को ले रही हैं और उन्हें एनर्जी मिल रही है और वो खुद को मल्टीप्लाई कर रही हैं। तो इसको रोकना और ठीक करना ही कीमोथेरेपी कहलाता है। इसके बाद में क्या है, और कीमोथेरेपी करने के लिए जो एजेंट या ड्रग का उपयोग किया जाता है उन्हें कीमोथेरेप्यूटिक ड्रग या एजेंट कहते हैं। ठीक है, तो जो ड्रग यूज की जा रही है वो उन्हें क्या कहेंगे? कीमोथेरेप्यूटिक एजेंट। और जो प्रोसेस किया जा रहा है वो क्या कहलाता है? कीमोथेरेपिक कहलाता है। आपको ये ध्यान रखना है, न्यूप्लास्टिक सेल्स मतलब कैंसरस सेल। ठीक है, अब इसके बाद में देखते हैं फार्माकोपिया। ये एक स्टैंडर्ड बुक होती है जिसके द्वारा ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग से लेकर थेरापेटिक यूज तक का प्रोसेस हम सीखते हैं या इसमें लिखा हुआ होता है, तो वो क्या कहलाती है? फार्माकोपिया कहलाती है। अब हम अपना नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं फर्स्ट चैप्टर का है रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन। तो इसमें हम देखते हैं ये चार प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहला क्या है? एंट्रल रूट। ये भी चार प्रकार के होते हैं, जैसे ओरल हो गया, इसमें ड्रग माउथ से दी जाती है। ठीक है, सबलिंगुअल, इसमें ड्रग माउथ माउथ में जीभ के नीचे रख दी जाती है सबलिंगुअल में, आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। रेक्टल, इसमें ड्रग जो है रेक्टम में इंसर्ट कर दी जाती है। वजाइनल, इसमें ड्रग वजाइना में रख दी जाती है। अच्छा, एडवांटेज इसके क्या होते हैं? ये रूट ड्रग ये रूट ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के लिए सेफ होते हैं। सेफ कैसे होते हैं अभी हम आगे देखेंगे। इन रूट से ड्रग को विड्रॉल किया जा सकता है, मतलब आप समझिए कि अगर किसी व्यक्ति ने गलत दवा खा ली है तो हम उसकी पलटी करा देंगे, वॉमिटिंग करा देंगे, तो क्या होगी, वो दवा बाहर आ जाएगी। ऐसी रेक्टल का होता है, ऐसी वजाइनल का होता है। सबलिंगुअल में भी आप उसको बाहर निकाल सकते हैं। तो ये इसका एक एडवांटेज है कि अगर बाई चांस गलत दवा आपने खा ली या किसी व्यक्ति ने खा ली तो उसका विड्रॉल पॉसिबल है। विड्रॉल मतलब निकालना।
डिसएडवांटेज देखते हैं, ड्रग का असर कम होता है और धीरे होता है, मतलब ड्रग जो है वो धीरे धीरे अपना एक्शन शो करती है। ये ड्रग इंसर्ट करने के बाद इरिटेशन करती है। भाई जाहिर सी बात है, ड्रग इंसर्ट की जाएगी एक पर्टिकुलर एरिया में रहेगी तो वहाँ पर इरिटेशन तो होगा ही होगा। अब हम अपना नेक्स्ट देखते हैं पेरेंटरल रूट। पेरेंटरल रूट में हम क्या क्या देखेंगे, सबसे पहले देखते हैं इंट्राडर्मल। ये स्किन की लेयर में दिया जाता है। इंट्राडर्मल जो इंजेक्शन होता है वो स्किन की लेयर में दिया जाता है। इसे 10 से 15 डिग्री के कोण पर दिया जाता है, ठीक है। और इसकी बात करें कितना आ, कितने एम एल दे सकते हैं, तो इसको 0.1 एम एल से ज़्यादा इंट्राडर्मल इंजेक्शन नहीं दे सकते। आपको ये चीज़ इसकी रेंज याद रखनी है। अब हम बात करते हैं इंट्रावेनस। ये वेन में दिया जाता है, ठीक है, और ये 25 डिग्री पर दिया जाता है। इसकी कोई रेंज नहीं होती, आप इंट्रावेनस में जितनी ज़रूरत है उतने फ्लूइड को या इंजेक्शन को जो है इंसर्ट कर सकते हैं या इंजेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में आता है हमारा सबक्यूटेनियस। इसे सबक्यूटेनियस टिश्यू में 45 डिग्री पर दिया जाता है। एग्जाम्पल इंसुलिन, इंसुलिन का जो इंजेक्शन होता है रेंज, इसे क्या कहते हैं, दो एम एल इसे दे सकते हैं। रेंज दो एम एल से ज़्यादा सबक्यूटेनियस इंजेक्शन नहीं दिया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। सबक्यूटेनियस इंजेक्शन का एग्जाम्पल है इंसुलिन और ये 45 डिग्री पर दिया जाता है। इसके बाद में आता है इंट्रामस्कुलर। ये डेल्टॉइड या ग्लूटियल मसल्स में दिया जाता है। डेल्टॉइड और ग्लूटियल मसल आप समझते हैं, जो एल्बो से ऊपर जो हमारे शोल्डर में होती है उसे डेल्टॉइड बोलते हैं, और ग्लूटियल में मतलब जिसे हिंदी में कूले भी बोलते हैं गांव की भाषा में, तो वहाँ पर दिया जाता है और ये 90 डिग्री पर दिया जाता है। इसकी रेंज तीन एम एल से ज़्यादा नहीं होती है, आपको ये ध्यान रखना है, मस्कुलर इंजेक्शन तीन एम एल से ज़्यादा नहीं दिया जा सकता। एडवांटेज की बात करें, इनका प्रभाव तेज होता है, ठीक है, अतः ये जल्दी अपना असर देते हैं। बेहोश व्यक्ति को ट्रीट करने में उपयोगी होते हैं, मतलब व्यक्ति बेहोश है तो उसको आप दवाई दे सकते हैं, अगर होश में है तो, तो वो टैबलेट वगैरह खा लेगा, अगर बेहोश है तो वो कैसे खाएगा, तो वहाँ पर इंजेक्शन का यूज़ किया जाता है। ये सुनिश्चित अमाउंट में ड्रग दी जाती है। इसमें क्या होता है, ड्रग जो है बिल्कुल एकदम एक्यूरेट अमाउंट में दी जाती है, क्योंकि वो डायरेक्ट ब्लड स्ट्रीम में जा रही होती है, तो इसलिए एक्यूरेट अमाउंट में ड्रग दी जाती है। डिसएडवांटेज की बात करें, इसके द्वारा एडमिनिस्ट्रेशन साइट पर पेन होता है, भाई जहाँ इंजेक्शन लगेगा वहाँ दर्द तो होगा ही होगा, तो ये इसका एक डिसएडवांटेज है। इन, इनसे ड्रग विड्रॉल संभव नहीं है, मतलब ड्रग एक बार अगर पहुंच गई तो आप उसको बाहर नहीं निकाल सकते। एक एक्सपीरियंस पर्सन ही ये ड्रग दे ये ड्रग दे सकता है इस रूट से, मतलब जो इंजेक्ट इंजेक्शन लगाना जानता होगा सभी तरह के, सबक्यूटेनियस हुआ, इंट्रावेनस हुआ, इंट्राडर्मल हुआ, ठीक है, और कौन सा रह गया, हाँ ये कोई रह गया, इंट्रामस्कुलर हुआ तो ये जब जिसे आते होंगे सिर्फ वो ही लगा सकता है, जबकि टैबलेट तो कोई भी खा सकता है, कोई भी दे सकता है। इसके बाद में हमारा आता है टॉपिकल या लोकल रूट। इस रूट से ड्रग को स्किन पर अप्लाई किया जाता है, टॉपिकल या लोकल रूट कहलाता है। फोर्थ हमारा है इनहेलेशन। नेजल कैविटी के द्वारा ड्रग को एडमिनिस्टर किया जाता है, इनहेलेशन कहलाता है। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे। जब ड्रग को स्किन पर अप्लाई किया जा रहा है, जैसे कोई ट्यूब है दर्द का या कोई फंगल का ट्यूब है, तो क्या हो गया, टॉपिकल रूट हो गया। इनहेलेशन क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा कि नाक से कुछ सूंघ रहे हैं, तो इस तरह की जो भी दवाई नोज के थ्रू या माउथ के थ्रू इनहेल की जाए, मतलब इनहेल की जाए, मतलब एक तरह से क्या बोलते हैं, जैसे जैसे ऑक्सीजन मास्क लगाते हैं, ठीक है, तो मतलब उसको एक स्टीम टाइप से बॉडी में अंदर पहुंचाते हैं, तो इसे क्या बोलते हैं, इनहेलेशन बोलते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं ड्रग एब्जॉर्प्शन। ड्रग एब्जॉर्प्शन क्या होता है? ड्रग एब्जॉर्प्शन एक प्रोसेस है जिसमें ड्रग को बॉडी में एंटर होने के बाद वह सिस्टमिक सर्कुलेशन या ब्लड सर्कुलेशन में पहुंच जाती है तथा ब्लड सर्कुलेशन से साइट ऑफ एक्शन तक पहुंचती है। क्या समझे आप, जैसे ड्रग है उसको हमने बॉडी में इंजेक्ट किया तो वो सबसे पहले सिस्टमिक सर्कुलेशन या ब्लड सर्कुलेशन में पहुंचेगी और वहाँ से क्योंकि ब्लड पूरी बॉडी में सर्कुलेट होता है तो फिर वो अपने साइट ऑफ एक्शन पर पहुंच जाती है। इसी को क्या बोलते हैं, ड्रग एब्जॉर्प्शन बोलते हैं। टाइप ऑफ ड्रग एब्जॉर्प्शन ये दो प्रकार के होते हैं। एक्टिव ड्रग एब्जॉर्प्शन, इस प्रोसेस में एब्जॉर्प्शन के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, मतलब ये वाला प्रोसेस होने के लिए एनर्जी चाहिए होती है जो कि एटीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट से प्राप्त हो जाती है। ठीक है, अब हम अपना दूसरा देखते हैं पैसिव ड्रग एब्जॉर्प्शन। तो इसमें क्या हुआ, बाई डायरेक्शनल होता है ये प्रोसेस। बाई डायरेक्शनल मतलब बाई डायरेक्शनल आप समझते हैं एक से अधिक डायरेक्शन में होता है। इसके द्वारा सिर्फ वाटर सॉल्यूबल सब्सटेंस को ही एब्जॉर्प्शन संभव है, मतलब इसके द्वारा सिर्फ वाटर सॉल्यूबल सब्सटेंस होते हैं उन्हीं का एब्जॉर्प्शन जो है वो संभव होता है। अब हम देखते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग ड्रग एब्जॉर्प्शन, मतलब ऐसे कौन से कारक हैं जिनके द्वारा ड्रग एब्जॉर्प्शन अच्छा होता है या खराब हो जाता है, तो वो हम इसमें देखेंगे और उनका क्या इफेक्ट पड़ता है। लिक्विड ज़्यादा सॉल्यूबल होते हैं सॉलिड से, मतलब लिक्विड जो होते हैं वो ज़्यादा सॉल्यूबल होते हैं सॉलिड से, तो उनका एब्जॉर्प्शन भी अच्छा होता है। ठीक है, जितना पार्टिकल साइज कम होगा उतना एब्जॉर्प्शन उतना अच्छा होगा, मतलब पार्टिकल साइज जितना महीन होगा, जितना छोटा होगा, उतना ही एब्जॉर्प्शन अच्छा होगा।
सॉल्यूबल ड्रग्स को आ, का एब्जॉर्प्शन जल्दी हो जाता है। जो सॉल्यूबल ड्रग्स, वही बात आ जाती है, लिक्विड ज़्यादा सॉल्यूबल होते हैं तो सॉल्यूबल ड्रग का एब्जॉर्प्शन जल्दी हो जाता है। जितना सरफेस एरिया ज़्यादा होगा उतना एब्जॉर्प्शन अच्छा होगा। मतलब आप ऐसे समझिए कोई सरफेस एरिया है, वहाँ पर जितनी पतली लेयर होगी ड्रग की तो उतनी जल्दी एब्जॉर्ब कर लेगी ड्रग को, ठीक है। ब्लड फ्लो, ब्लड फ्लो का बिना रुकावट से होने, होने से ड्रग एब्जॉर्प्शन अच्छा होता है। मतलब ब्लड फ्लो है वो एक नियमित रूप से सर्कुलेट हो रहा है बॉडी में, तो ड्रग एब्जॉर्प्शन जो है वो बहुत अच्छी तरह से हो जाएगा। इसके बाद में हम देखते हैं बायो अवेलेबिलिटी। तो ये क्या होता है, एडमिनिस्टर्ड की गई ड्रग में से कितने अमाउंट ड्रग का एब्जॉर्प्शन होता है उसे बायो अवेलेबिलिटी कहते हैं। अब आप कैसे समझेंगे, चलो थोड़ा सा इसकी डेफिनेशन एक और देख लेते हैं। एडमिनिस्टर्ड की गई ड्रग और एब्जॉर्ब होकर ड्रग होकर ब्लड सर्कुलेशन तक पहुंची हुई ड्रग में अंतर को बायो अवेलेबिलिटी कहते हैं। मतलब क्या होता है कि आपने कितनी ड्रग खाई, जैसे 500 mg की आपने पैरासीटामोल खा ली, ठीक है, तो वो बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन में कितनी पहुंची, ब्लड सर्कुलेशन तक कितने mg में पहुंच पाई, उसके बीच के अंतर को ही ड्रग एब्जॉर्प्शन बोलेंगे कि आपने इतनी ड्रग खाई और इतनी ड्रग जो है ब्लड सर्कुलेशन में पहुंच गई, तो इसे क्या बोलेंगे, बायो अवेलेबिलिटी, ठीक है। अब हम इसमें देखते हैं आगे, इंट्रावेनस इंजेक्शन की बायो अवेलेबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। आप ये समझ ही गए होंगे कि इंट्रावेनस की ज़्यादा होती है। फैक्टर्स अफेक्टिंग बायो अवेलेबिलिटी, तो फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टीज जैसे डोजेस फॉर्म का प्रभाव पड़ता है। एग्जाम्पल आईवी इंजेक्शन की बायो अवेलेबिलिटी सबसे अधिक होती है, तो आप ये समझ गए, मैंने अभी बताया ही था। अब हम इसमें दूसरा पॉइंट देखते हैं, डोसेज फॉर्म का पार्टिकल साइज जितना कम होता है उतनी बायो अवेलेबिलिटी ज़्यादा होती है। सरफेस एरिया जितना ज़्यादा होगा बायो अवेलेबिलिटी उतनी ज़्यादा होगी। लिक्विड ड्रग्स की बायो अवेलेबिलिटी सॉलिड ड्रग से ज़्यादा होती है। बहुत सरल है, आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। अब हम अपनी नेक्स्ट डेफिनेशन देखते हैं, ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन। ड्रग के एब्जॉर्प्शन के बाद ड्रग का साइट ऑफ एक्शन तक पहुंचना ही ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन कहलाता है, ठीक है। तो आप इसको आ, क्या समझे, ड्रग के एब्जॉर्प्शन के बाद, मतलब ड्रग एब्जॉर्ब भी हो गई, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन ड्रग का साइट ऑफ एक्शन तक, मतलब कहाँ कहाँ परेशानी है वहां तक पहुंचना क्या कहलाता है, ड्रग का डिस्ट्रीब्यूशन कहलाता है, ठीक है। अब हम अपनी इसके फैक्टर्स अफेक्टिंग ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन, जहां ब्लड फ्लो ज़्यादा होता है वहां ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा होता है, समझे आप। लिपिड सॉल्यूबल ड्रग लिपिड सॉल्युबल ड्रग का ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा होता है। और इसमें हम अपना नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, कैपिलरी की परमिएबिलिटी जितनी ज़्यादा होगी उतना ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा होगा। परमिएबिलिटी से आप क्या समझते हैं? परमिएबिलिटी से जैसे कोई ड्रग है, कोई लेयर है, उसको कितनी जल्दी पार कर पा रही है और कितने अमाउंट में पार कर पा रही है, तो इसी को क्या बोलते हैं, परमिएबिलिटी। जैसे कोई छन्नी होती है तो एक जगह से दूसरी, जब हम उससे कुछ छानते हैं तो उससे कितना जो मैटर है नीचे गिर जाता है, तो वो क्या होगी, परमिएबिलिटी होगी। तो हम इसमें आगे देखते हैं, एज जितनी ज़्यादा होगी ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन उतना कम होगा, क्योंकि ऐसा होता है कि भाई मेटाबॉलिज्म अच्छे से नहीं हो पाता है, तो एज बढ़ने से तो ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन भी उतना अच्छा नहीं हो पाता है। ओबिसिटी ज़्यादा होगी तो भी ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन कम होगा, तो मोटापा ज़्यादा होगा तो भी ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन कम होगा। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, हम चाहे फर्स्ट ईयर के जो भी पढ़ रहे हैं सिलेबस को या सेकेंड ईयर जो भी सिलेबस हम पढ़ रहे हैं, उसमें क्या है, जो भी नोट्स प्रिपेयर किए गए हैं वो अकॉर्डिंग टू पीसीआई के सिलेबस किए गए हैं। जो हमसे पर्टिकुलर पूछा गया है सिलेबस में, हम सिर्फ उसी को पढ़ रहे हैं, हम ज़्यादा चीज़ें फालतू चीज़ नहीं पढ़ेंगे। जो हमसे पूछा गया है हमें सिर्फ बस उतना पढ़ना है, क्योंकि हमारा एक diploma course है ना कि डिग्री, तो हमें एडिशनल पढ़ने की अभी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, वो हम बाद में अपने एग्जिट के टाइम पर देखेंगे, ठीक है। तो हम आगे देखते हैं इसमें बायो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ड्रग। ये एक प्रोसेस है जिसके द्वारा ड्रग का एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफर होता है, ठीक है। ये एक प्रोसेस है जिसके द्वारा ड्रग का एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफर होता है, ट्रांसफॉर्मेशन होता है, मतलब बदलाव होता है, बदल जाना, जिससे कि ड्रग का मेटाबॉलिज्म हो सके। बायो ट्रांसफॉर्मेशन कहलाता है। ड्रग का मेटाबॉलिज्म होने के लिए एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ड्रग का बदल जाना या ट्रांसफॉर्म हो जाना, ये क्या कहलाता है, बायो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ड्रग कहलाता है। Type of bio transformation of drug, तो इसमें क्या है, फेज वाइज पढ़ेंगे। Phase first reaction, oxidation. Drug molecule से हाइड्रोजन का निकलना और ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीडेशन कहलाता है, और ये लीवर में होता है, ठीक है। रिडक्शन, ये रिएक्शन खुद इस, कुछ स्पेसिफिक एंजाइम के द्वारा होती है, जिसमें नाइट्रो एल्केन कीटोन्स रिडक्टेज, जैसे कि मतलब ये एक एग्जांपल है, जैसे नाइट्रो के एल्केन के कीटोन्स रिडक्टेज, ठीक है, ये एंजाइम लीवर में होते हैं। अब इसमें देखते हैं अपने नेक्स्ट हाइड्रोलिसिस। एसिटाइल कोलिन हाइड्रोलाइज्ड होते हैं और कॉलिन स्टेज से, मतलब जो एसिटाइल कोलिन होते हैं वो हाइड्रोलाइज होते हैं किससे, कॉलिन स्टेज से, तथा बदल जाते हैं कोलिन में और एसिटिक एसिड में। तो आप क्या समझे, एसिटाइल कोलिन जो है वो हाइड्रोलाइज्ड हुए होते हैं किससे, कॉलिन स्टेज या कॉलिन स्टेट की मदद से, तथा बदल जाते हैं कोलिन में और एसिटिक एसिड में। अब अपनी फेज सेकंड देखते हैं।
जब ड्रग और प्रोड्रग्स को के संयोजक को रूप से जोड़ा जाता है, जब ड्रग और प्रोडक्ट को संयोजक रूप से जोड़ा जाता है तो इस प्रोसेस प्रोसेस से ड्रग स्टेबिलिटी बढ़ जाती है तथा फार्माकोकाइनेटिक और फार्माकोडायनामिक प्रॉपर्टीज भी बढ़ जाती हैं। तो क्या होता है, जब ड्रग और प्रोडक्ट्स को संयोजक रूप से जोड़ा जाता है तो इस प्रोसेस से ड्रग की स्टेबिलिटी बढ़ जाती है, मतलब फार्माकोकाइनेटिक और डायनामिक प्रॉपर्टीज बढ़ जाती हैं। इसके बाद में हम देखते हैं फैक्टर इन्फ्लुएंसिंग, मतलब बढ़ावा देते हैं drug metabolism. Route of drug administration बढ़ावा देता है कि अगर आप आई भी दे रहे हैं तो ड्रग का जो मेटाबॉलिज्म वो है वो अच्छा होगा। डोजेस फ्रिक्वेंसी, कितनी डोज फ्रिक्वेंसी में दे रहे हैं, मतलब आप कितनी कितनी देर बाद दे रहे हैं। बायोलॉजिकल फैक्टर्स, रीनल और हेपेटिक फंक्शन, आपके मतलब अच्छे से फंक्शन होना चाहिए लीवर का और किडनी का। ड्रग ड्रग इंटरेक्शन नहीं होना चाहिए, ड्रग फूड इंटरेक्शन नहीं होना चाहिए, ड्रग और हार्मोन्स इंटरेक्शन नहीं होना चाहिए, मतलब किसी किसी कोई कोई किसी ड्रग से सेंसिटिव होता है। जेनेटिक फैक्टर्स भी इसमें इन्वॉल्व होते हैं। अब हम अपना नेक्स्ट देखते हैं excretion of drug. Drug excretion से ड्रग की ड्यूरेशन ऑफ एक्शन बढ़ जाती है तथा इसमें ड्रग की टॉक्सिसिटी को भी कम किया जाता है। ठीक है, वेस्ट ड्रग को बॉडी से रिमूव करना जिससे कि ड्रग टॉक्सिसिटी तथा ड्रग एक्शन को कम किया जा सके, एक्सक्रीशन ऑफ ड्रग कहलाता है। तो आप क्या समझे, वेस्ट मटेरियल को बॉडी से रिमूव करना, तो क्या जिससे कि टॉक्सिसिटी ना हो या ड्रग का एक्शन कम करना हो, तो ये प्रोसेस क्या कहलाता है, एक्सक्रीशन ऑफ ड्रग कहलाता है। रूट ऑफ ड्रग एक्सक्रीशन, देखो किडनी से हो सकता है, यूरिन यूरिन के द्वारा रिमूव करना, लंग्स ब्लड फिल्ट्रेशन से ड्रग एक्सक्रीट आउट करना, स्किन पसीने से आर्सेनिक मरकरी की को बॉडी से बाहर निकालना, intestine waste remove through stool. ठीक है, अब क्या सलाइवा से आयोडीन सॉल्ट को सलाइवा से निकालना, तो ये क्या थे, ड्रग एक्सक्रीशन। अब हम अपना देखते हैं general mechanism of drug excretion. ज़्यादातर ड्रग अपना असर तभी देती हैं जब वह साइट ऑफ एक्शन और मॉलिक्यूल से बाइंड हो जाती हैं। ठीक है, कब असर करेंगे, वही जाहिर सी बात है जब साइट ऑफ एक्शन पर पहुंचेंगे तभी वो असर कर पाएंगे। ये प्रोटीन्स, रिसेप्टर, एंजाइम आदि हो सकती हैं। ठीक है, साइट ऑफ एक्शन क्या होते हैं, प्रोटीन्स हो सकते हैं, रिसेप्टर हो सकते हैं, एंजाइम आदि हो सकते हैं, जिनसे ड्रग बाइंड होती है। वही बात, इनसे ही ड्रग को बाइंड हो पाती है। फैक्टर्स मॉडिफाइंग ड्रग एक्शन, मतलब क्या मॉडिफिकेशन होते हैं जिससे ड्रग एक्शन अच्छा हो जाता है।
एज जितनी ज़्यादा एज जितनी ज़्यादा होगी उतना ही ड्रग इफेक्ट कम होगा, ठीक है। वेट, जितना वेट ज़्यादा होगा उतना डोज ज़्यादा ही दी जाएगी। सेक्स, जैसे फीमेल पर मॉर्फिन का ज़्यादा असर होता है, ठीक है। तो ये क्या है, ये एक मॉडिफिकेशन फैक्टर्स हैं जिससे क्या हो रहा है, मैकेनिज्म ऑफ ड्रग एक्शन में बदलाव हो रहा है। अब हम रूट देखते हैं, route of drug administration, IV route से ड्रग जल्दी असर करती है। टेम्परेचर, सैलिसाइलेट्स बॉडी टेम्परेचर को कम कर देता है। तो ये क्या थे, फैक्टर्स मॉडिफाइंग ड्रग एक्शन। तो बस आज की वीडियो में बस इतना ही। अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे चैप्टर नंबर टू pharmacology. तो ये इसके आप अच्छे से नोट्स प्रिपेयर कीजिए, अपनी स्टडी को कीजिए। अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, instagram पर message भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।